Miscellaneous exercise question 17। देखिए यहाँ पे क्या दिया है, if x is equal to a cos t plus t sin t and y is equal to a sin t minus t cos t, find d two y upon d x two. तो यहाँ पे देखिए ये जो है ये पैरामीट्रिक इक्वेशन है और यहाँ पे आपको जो है x को t के रिस्पेक्ट में करना है, y को t के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करके आपको ये निकालना है, ठीक है। ये लेकिन सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव है, तो इसको कैसे निकाला जाएगा, पहले तो एक एक बार आप इसको डिफरेंशिएट कर लो। तो हम पहले निकाल लेते हैं d y by d t, ठीक है। तो ये था, तो a और ब्रैकेट में आ जाएगा d by d t of sine t, ठीक है, माइनस, अब देखिए t cos t, यहाँ प्रोडक्ट रूल लग जाएगा, तो ये हो जाएगा t and d by d t of of आ जाएगा cos t, then minus cos t d by d t of t हो जाएगा ये, ठीक है। अब ये जो है इसको हम सॉल्व करते हैं ए, अब साइन टी का क्या होता है, साइन टी का होता है कॉस टी, तो सिंपली आप लिख दो कॉस टी माइनस टी। अब कॉस का होता है माइनस साइन, तो ये प्लस हो जाएगा और ये हो जाएगा साइन टी, ठीक है। अब यहाँ पर टी का डिफ्रेंशिएशन तो वन होगा और कॉस टी ऐसे ही है, कॉस टी ऐसे ही है, तो cos t cos t cancel हो गया। फाइनली क्या बचा, केवल ए टी साइन टी। तो ये जो है हमारा ये है डी वाई बाय, अच्छा मैंने एक्स कर दिया था सॉरी, यहाँ पे इसको चेंज करेंगे, ये है हमारा d y by d t, t के रिस्पेक्ट में करना है, यहाँ गलती से मैंने एक्स लिख दिया था, ये d y by d t निकला। अब ऐसे ही हमको d x by d t निकालना है, d x by d t निकालेंगे और इधर क्या हो जाएगा, इधर इसका डिफ्रेंशिएशन, तो ए को ब्रैकेट के बाहर कर दो, इसका डिफ्रेंशिएशन होगा d by d t of cos t हो गया, प्लस फिर यहाँ पे प्रोडक्ट रूल लगेगा टी साइन टी में, तो t d by d t of sine t plus sine t d by d t of t, ये हुआ। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, ए कॉस टी का हो जाएगा minus sine t plus sine का कॉस हो जाएगा, तो टी कॉस टी और sine t as it is रहेगा और टी का डिफ्रेंशिएशन वन होता है, तो sine t sine t cancel हो गया, हमको क्या मिला ए माइनस में ए टी कॉस टी, ये हो गया सेकंड इक्वेशन, ठीक है। अब हम फाइंड करेंगे d y by d x, ये क्या होगा, ये होगा d y by d t upon d x by d t, ठीक है। तो ये हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, a t Sine t whole divided by होगा minus a t cos t. A t a t cancel हो जाएगा, माइनस रहेगा और साइन बाय कॉस क्या होता है, ये होता है टेन टी। ठीक है, तो ये आया d y by d x, ये फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है, हमें सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव निकालना है, तो इसी को हमें फिर से डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। तो हम क्या लिखें, d two y upon d x two is equal to इसका डिफ्रेंशिएशन, माइनस तो ऐसे ही रहेगा, टेन का आपको पता है, टेन का होता है सेक स्क्वायर टी हो जाएगा। अब क्योंकि यहाँ पे देखिए x के रिस्पेक्ट में हम कर रहे हैं डिफ्रेंशिएट और ये वेरिएबल t है, तो इसलिए यहाँ पे आ जाएगा d t by d x. ठीक है, अब d t by d x की वैल्यू हम कहाँ से लेंगे, इक्वेशन टू से लेंगे। ये जो है d x by d t ये आ रहा है और d t by d x मतलब इसका रेसिप्रोकल ले लो, तो आप इसको लिख सकते हैं minus sec square t into one upon minus a t cos t, इस तरीके से हो जाएगा। तो ये माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा और इसको आप ऐसे लिख सकते हैं, ए टी तो डिनोमिनेटर में रहेगा, ये कॉस ऊपर जाके सेक बन जाएगा, तो ये सेक स्क्वायर से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो सेक क्यूब टी बन जाएगा और डिनोमिनेटर में क्या होगा, डिनोमिनेटर में होगा सिंपली ए टी। तो यही है आपका फाइनल आंसर।